नमस्कार असलाम वालेकूम सौधे टूडे में आपका स्वागत है खाड़ी देशों के साथ साथ देश और दुनिया की बड़ी खबरे आईए जानते हैं तफसील से लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुलें ताकि रोजाना आप खबरों से रूबरू हो सकें साथी अरब में छोटे से छोटे अपराद के लिए भी कठोर सजा है अब साथी रेलवे ने एलान किया है कि साथी रेलवे की संपत्ती और रेलवे लाइनों को नुकसान पहुँचाने वालों पर कड़ी कार रवाई की जाएगी साथी में रेलवे की संपत्ती और रेलवे लाइनों को नुकसान पहुचान पहुचाने पहुए पाए जाने पर आरोपी को कम से कम दो साल की जेल की सजा और पांच लाख रियाल का जुर्माना लगेगा सवधी रेलवे के मताबिक रेलवे की संपत्ती की चोरी या फिर उससे छेड़ छाड़ करने वालों को यह सजा भुगतनी होगी रेलवे उपकरण और सोईधाओं में ट्रेन, नेविगेट, याड, आपिंग और इसकी कारों के अलावा सवधी अरब रेलवे ने बढ़ते मामलों को देखते हुए इसका एलान किया है सवधी अरब में आज कुरोना के 163 नए मामले सामने आये हैं जिससे कुल मामले बढ़कर अब 3,62,666 हो गए है सवधी अरब में कुरोना से होने वाली मौतों में भी काफी कमी आई है राजे में कुरोना से करीब 8 मौते हुई है आठ नई मौतों को मिलाकर कुरोना से मरने वालों के संख्या 6176 हो गई है सौधी अरब में अगस्त तक हर दिन 10 से अधिक मौते दर्ज की गई है लेकिन अब हर दिन होने वाले मृत्यू दर में भारी गिरावट दर्ज की गई है मंत्राले की माने तो 189 नई रिकवरी दर्ज की गई है जिसे राजे में कुल रिकवरी के मामले 3,53,004 हो चुके हैं सौधी अरब स्वास्ट मंत्राले के मुताबिक राजे में रिकवरी दर 97 असारिया 4,8 फिस्दी है राजे में सक्रिय मामले भी घटकर 2,886 रह गये हैं जिन में 7,383 मामले ही गंभीर हैं सौधी अरब से एक राहत की खवर आई है सौधी में कुरोना वैक्सिन का टीका आ गया है जिसे लगाने के लिए बड़े पैमाने पर अभियान शुरू कर दिया गया है सारजा के इंडस्ट्रियल एरिया में इस्तित एक स्पेर पार्ट्स के दुकान में भीशन आग लग गई सारजा सिविल डिफेंस के टीमें काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा सकी आपको बता दे कि सूचना मिलते ही आग बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुँच गई और आग पर काबू पा लिया शारजा के इंडस्ट्रियल एरिया में लगी इस आग का गहरा काला धुआ दूर से देखा जा सकता था सौधी अरब में एक और बड़ी ड्रक तसकरी पकड़ी गई है सौधी पुलिस एक ग्यारा असारिया तीन मिलियन एमफेट टेमीन की गोलियों की तसकरी को पकड़ने में कामयाब हुई है इन सभी ड्रक्स की गोलियों को एक लहसुन के खेप के अंदर छुपा कर तसकरी करने का प्रयास किया जा रहा था सौधी समाचार एजनसी S.P.A. ने इसकी जानकारी दी है सौधी समाचार एजनसी S.P.A. के अनुसार नारकोटिक्स विभाग के प्रवक्ता मुहमद अलनाजीदी ने रियाद में ड्रक तसकरी करने वाले गिरोह को पकड़ा है इस गिरोह में तीन सौधी और चार प्रवासियों को मिला कर करीब साथ लोग शामिल थे मुहमद अलनाजीदी ने बताया कि सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और ड्रक के खेप को जब्त कर लिया गया है अधिकारी ने कहा कि सभी आरोपियों को कानूनी प्रिक्रिया के लिए भेजा जा रहा है उन्होंने बताया कि वे कानूनी अभियोजन के लिए भेजे जाने से पहले कानूनी प्रिक्रिया अपना रहे हैं झाल